Hello guys welcome back to my channel my name is Parul और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ फिर से एक हेल्दी एंड टेस्टी recipe जो आपके weight loss में भी बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि ये प्रोटीन में बहुत ज़्यादा रिच है, जो कि है सोया की भुजी। इसके लिए मैंने थ्री मीडियम साइज़ अनियन लिए हैं और इसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। फिर इसके बाद मैंने दो ग्रीन चिली ली हैं, इसको भी मैंने चॉप कर लिया है और इसके साथ ही मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटो लिए हैं, मैंने उनको भी अच्छे से चॉप कर लिया है। टमाटो इज़ अ मस्ट, वो आप ज़रूर डालिएगा। कुछ लोगों को भुजी में टमाटर पसंद नहीं आते हैं, लेकिन इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। अगर आप चाहें तो आप ग्रीन चिली स्किप कर सकते हैं। मैंने जो सोया चंक्स लिए थे, मैंने उसको 15 टू 20 मिनट्स के लिए वार्म वाटर में सोक करके रख दिया था। फिर मैंने इसको दो से तीन बार ठंडे पानी से अच्छे से रिंस कर लिया था। फिर इसको स्क्वीज करके मैंने मिक्सर जार में ऐड कर दिया था और इसका एक कोर्स सा मिक्सचर बना लिया था। मैं इसको नॉर्मली ग्राइंड करके ही बनाती हूँ, क्योंकि मुझे जो चॉप करके अगर आप इसको बारीक बारीक चॉप करके ऐड करते हैं तो इतने अच्छे से फ्लेवर जो है वो उसके अंदर नहीं इंक्लूड होते हैं। लेकिन अगर आप इस तरीके से उसको ग्राइंड कर लेते हैं तो वो फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छे से आते हैं इसके अंदर भी। तो फिर मैंने एक कढ़ाई ली थी जिसमें मैंने ऑलिव ऑयल लिया था और इसके हीट होने के बाद इसमें मैंने क्यूमिन सीड ऐड कर दी हैं और अपने जो अनियन है वो भी ऐड कर दिए हैं। फिर इन दोनों को मिक्स करके टू टू थ्री मिनट के लिए ऐसे ही सौते होने देंगे। उसके बाद इसमें हम अपनी ग्रीन चिली और ड्राई स्पाइसेस जो हैं वो ऐड करेंगे, जिसमें मैं हल्दी ऐड करूँगी और नमक ऐड करूँगी। कुछ लोग जो हल्दी है वो टमाटर के साथ ऐड करते हैं, लेकिन मैं इसको प्याज के साथ ही ऐड कर देती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो हल्दी की रॉनेस होती है वो अगर आप थोड़ा और पहले ऐड कर देते हैं तो अच्छे से चली जाती है। ये देखिए, मैंने फिर इन प्याज के और मिर्च के मिक्सचर को जो है अच्छे से जब तक प्याज ट्रांसलूसेंट हो गए हैं तब तक कुक किया है। फिर मैंने इसमें अपने टमाटर ऐड किए हैं। टमाटर को ऐड करने के बाद और मिक्स करने के बाद हम इसको ढककर तब तक कुक करेंगे जब तक कि हमारे टमाटर जो हैं वो अच्छे से गल ना जाएँ, सॉफ्ट ना हो जाएँ। जब ये कुक हो जाएँगे फिर हम इसमें अपने सोया का जो मिक्सचर है वो ऐड कर देंगे। सोया का मिक्सचर ऐड करने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स करके फिर से फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए कुक करेंगे। मैंने यहाँ पर सोया चंक से ये भुजी बनाई है। अगर आप लोग के पास सोया ग्रैनुअल्स अवेलेबल हैं तो आप उससे भी इसको बहुत इजीली बना सकते हैं। बस आपको उसको भी वार्म वाटर में सोक करके रखना है, उसको ग्राइंड करने की भी जरूरत नहीं है और वो आपका रेडी हो जाएगा और आप उसको इसी तरीके से इसमें ऐड कर देंगे। फिर आपकी ये भुजी जो है फाइव टू सेवन मिनट्स के बाद जब रेडी हो जाएगी, जब अच्छे से आपके सोया के अंदर भी फ्लेवर्स आ जाएँगे, तब मैं गैस को बंद करके इसमें दो मसाले और ऐड करूँगी, जो कि है गरम मसाला। ये मैंने थोड़ा सा ही ऐड किया है क्योंकि हमने ऑलरेडी ग्रीन चिली ऐड करी है। और जो मैं नेक्स्ट मसाला डाल रही हूँ जो कि है चिकन मसाला, तो वो भी थोड़ा स्पाइसी होता है, तो वो इसीलिए मैंने जो गरम मसाला है उसकी क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखी है। दैट्स इट, आपकी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। आप इसको अच्छे से रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर अपनी सैंडविच की फिलिंग में भी इस यूज कर सकते हैं या फिर आप इससे रोल भी बना सकते हैं।